व्योमवद्व्याप्तदेहाय दक्षिणामूर्तये नमः। ॐ शान्तिः शान्तिः शान्तिः। नमः शिवाय। चलो भाई, कहाँ से चलेगा? कहाँ तक हो गया? इक्कीस हो गया? इक्कीस नंबर हो गया। <clears throat> तो मीमांसक लोग मानते हैं और ज्ञान कर्म समुच्चयवादी मानते हैं तो केवल ज्ञान से मोक्ष तो होगा नहीं, कर्म से मोक्ष होगा। नहीं तो मीमांसक लोग कहेंगे केवल कर्म से मोक्ष होगा और समुच्चयवादी कहेंगे ज्ञान समुचित कर्म से मोक्ष होगा। नहीं, इसको कहते हैं प्रमाणगत संशय, है ना। वेदांत का मतलब संपूर्ण वेद का तात्पर्य किसमें है? कर्म में है कि ज्ञान में है कि ज्ञान समुचित कर्म में है? नहीं, मुक्ति का साधन कौन है? कर्म है कि ज्ञान है कि ज्ञान समुचित कर्म है? धर्म है कि नहीं है? ये संशय होता है ना लोगों को, इसलिए महापुरुष लोग विचार करते हैं। ठीक, तो कर्म उपासना ये सब ज्ञान की उत्पत्ति का साधन है, चित्त को शुद्ध करते हुए। साक्षात मोक्ष के साधन ना कर्म है ना उपासना है, है ना। इसलिए संपूर्ण वेद का तात्पर्य ज्ञान में है, ऐसा मानते हैं ना वेदांती लोग। तो ये निरूपण करना है कि यदि संशय न हो तब फिर आगे व्यक्ति बढ़ता है, है कि नहीं। इसलिए श्रवण, हम्म, इसलिए वेदांत का बार बार श्रवण करोगे तो निश्चय हो जाता है कि संपूर्ण वेदों का तात्पर्य एक ज्ञान में है। समझ में आया? तो प्रमाणगत संशय की निवृत्ति हो जाएगी। चलो <clears throat> इसलिए विचार हो रहा है। बाईस नंबर देखो, टीका है इसके ऊपर। हम्म, प्रदर्शितम पूर्वपक्षम उपहसितम उत्तर श्लोक इत्याह असदर्थ। ये जो पूर्व पक्ष अभी दिखलाया है तो उनके कथन में उपहास हो रहा है, उनके सिद्धांत में थोड़ा सा उपहास कर रहे हैं। मतलब तुम्हारा विचार जो है ना ठीक नहीं है, तुम्हारे विचार जो है वो प्रशंसा करने योग्य है, ये उपहास है। इस दृष्टि से उत्तर श्लोक, उत्तर श्लोक बाईस नंबर सूत्र ये श्लोक है, उसकी भूमिका करते हैं। असदर्थ प्रलापो अयम इति दूषण संभावनाय आह।
है ना? ये तुम्हारा जो कथन है ना वो कैसा है? ये प्रलाप है प्रलाप है। है ना? बहुत ज़ोर ज़ोर से तो बोलते हैं आप लोग, लेकिन इसमें कोई अर्थ नहीं है, प्रामाणिकता नहीं है तुम्हारे विषय में। इसलिए असत अर्थ प्रलापो अयम, ये तुम्हारा जो कथन है कैसा है? असत अर्थ का प्रलापन है है ना? मिथ्या वस्तु का प्रलापन है। केवल कर्म से मोक्ष होगा कहते हो और समुच्चय हो जाएगा ज्ञान के साथ कर्मों का, ये तो तुम्हारा क्या हुआ? असत अर्थ हुआ ना। अप्रामाणिक अर्थ, अप्रामाणिक अर्थ को प्रलापन करने वाला ये तुम्हारा कथन हुआ है कि नहीं? इसलिए तुम्हारे सिद्धांत में क्या होगा? दूषण है। हम्म हम्म, केवल कर्म से मोक्ष नहीं होगा और ज्ञान के साथ कर्म का समुच्चय भी नहीं होगा। हम्म कर्म का अधिकारी तो वही है जो शरीर में अध्यास करता है, नहीं, और अपने को कर्ता भोक्ता मानता है, वर्णाश्रम मानता है, अमुक ब्रह्म, अमुक वर्ण का हूँ, अमुक आश्रम का हूँ, अमुक गोत्र हम संकल्प करना पड़ेगा ना। हम्म तब जा कर के वो जाग आदि का कर्ता बनेगा। वो जहाँ पर शरीर में अध्यास नहीं है फिर भी कर्म होता है, वो कर्म नहीं है, वो कर्म का आभास होता है, वो इसको कर्ता नहीं कहा जाएगा। तो शरीर में अध्यास नहीं होता है उसको कर्ता कहा जाएगा? हम्म इस क्रिया मैं कर रहा हूँ, क्रिया का जनक मैं हूँ, परमात्मा हो अथवा परमात्मा का मैं निमित्त हूँ। निमित्त मात्र भव सव्यसाचिन का, चाहे परमात्मा को जगत का कर्ता मानो, समझ में कि नहीं, और अपने को क्या मानो, मैं तो निमित्त मानो, फिर भी आप भी तो कर्ता हो गए कि नहीं हो गए? प्रयोजक कर्ता हो गए कौन? परमात्मा। और प्रयोज्य कर्ता हो गए स्वयं, हो गए कि नहीं हो गए? तो शरीर में अध्यास है कि नहीं है उनका? शरीर में अध्यास है ना, बात समझ में है कि नहीं? जैसे मान लीजिए सब कुछ गुरु का है, मैं तो उसका सेवक हूँ, फिर भी आप स्वयं को नहीं मान रहे हो कि मैं इसका करता हूँ, कर तो रहा हूँ लेकिन मालिक गुरु है, मानते कि नहीं ऐसा? साधना अवस्था ठीक से क्या कह रहे हैं, मैं जागादि कर तो रहा हूँ लेकिन मालिक तो ईश्वर है, फिर भी तो अपने को आप कर्ता मान रहे हो कि नहीं मान रहे हो?
जी।
धन्य कि नहीं? लेकिन जब शरीर में अध्यास नहीं रहेगा <laughs> तो कर्ता किसको मानोगे? ईश्वर को मानोगे कि अपने को मानोगे?
कोई
क्यों भाई, किसको मानोगे? <laughs> शरीर में अध्यास आपका नहीं है, ये जगत का कर्ता कौन है? ईश्वर है कि आप हो? हम्म कोई बताइए ऑनलाइन वाले, कोई बताओ। <laughs> जगत का कर्ता कौन होगा? ना ईश्वर होगा ना आप हो गए, कोई भी करता रहा नहीं और, ठीक है ना। चलो, इसलिए कहते हैं दूषण संभावना, या ये तुम्हारे सिद्धांत में दूषण है, दोष है, इसको दिखाने के लिए कह रहे हैं। समझ में आया? हम्म, चलो श्लोक जरे। इति हृष्ट धियां वाचः
इति हृष्टधियां वाचः।
स्वप्रज्ञाधमात चेतसां
स्वप्रज्ञात्मातचेतसां
घुष्यन्ते यज्ञशालासु
तुष्यन्ते यज्ञशालासु।
धूमानद्ध धियां किल।
धूमानद्धधियां किल।
हम्म,
इति हृष्टधियां वाचः। स्वप्रज्ञा
स्वप्रज्ञाधमात चेतसां
घुष्यन्ते यज्ञशालासु।
धूमानद्ध धियां किल। देखो ये <laughs> कर्मकांडीय को जो वाणी है ना, वो वाणी कैसी है? बोलते हृष्ट धिया, उनकी बुद्धि ना बड़ी प्रसन्न होती है। हम्म, इसलिए हृष्ट धी बोल दिया, हृष्ट पृष्ठ धी है उनकी बुद्धि, धी मतलब बुद्धि।
जी।
<laughs> ठीक है ना। हम्म, और बोलते हैं वो किसकी वाणी है ऐसी? बोलते कि स्वप्रज्ञाधमात चेतसाम, उनकी जो प्रज्ञा है, प्रज्ञा मतलब क्या है? बुद्धि। उनकी जो प्रज्ञा है ना, हम्म, उसमें ना कोई युक्ति है, ना उसमें कोई श्रुति है, ना उसमें श्रुति प्रमाण है, ना उनके वहाँ युक्ति है, है कि नहीं?
जी।
इसलिए कुतर्क रूपी जो है, कुतर्क से युक्त जो प्रज्ञा है, उनके कारण उनकी बुद्धि क्या है? प्रज्वलित है। उपहास हो रहा है ना, कर्मकांडियों को उपहास किया जा रहा है।
जी।
<laughs> जैसे मान लीजिए अग्नि है, अग्नि को फूक दिया ना और प्रज्वलित हो जाती है कि नहीं? हम्म, इसलिए जो है कुतर्क युक्त प्रज्ञा के द्वारा उनका जो चेत है वो कैसा हो गया?
जी।
हाँ, वो प्रज्वलित हो गया है। ये आधमात, धमा धातु होता है ना, फूकना अर्थ में होता है।
जी।
जैसे अग्नि को मुंह से तो नहीं फेंकते हैं, हाथ से करते ना, हाथ वगैरह से पंखा लगा दिया तो अग्नि प्रज्वलित हो जाती है। इसलिए कर्मकांडियों का जो चेत है ना, बुद्धि, ये कुतर्क युक्त प्रज्ञा से वो फूका गया है, एकदम प्रज्वलित है उनकी बुद्धि, बहुत उत्कृष्ट बुद्धि है, बोलते ना, उपवास किया जा रहा है। <laughs> समझ में आया ना? हम्म, इसलिए बोल दिया धूमानद्ध धियाम घुष्यन्ते, उनकी बुद्धि जो है ना, हाँ, उपहास हो रहा है ना, बोलते हैं कि धूमा आनद्ध धी, ये धुआं के कारण जो बुद्धि रूपी जो अग्नि है ना, वो ढक गई है।
जी।
हम्म? सही में कि नहीं? और विवेक रूपी धुआँ से, अविवेक रूपी धुआँ से उनकी विवेक रूपी जो धी है बुद्धि, अग्नि, वो क्या हो गई? ढक गई है। है कि नहीं? हाँ प्रज्वलित अग्नि हो तो अपना कार्य कर सकता, अग्नि प्रज्वलित ना हो तो नहीं। इसलिए धुमानद्ध धियाम कौन हो गए? कर्मकांडी लोग हो गए। है कि नहीं? और उनको क्या सुनाई दे रहा है? हमेशा उनको यज्ञशाला ही सुनाई दे रहा है और कुछ नहीं। कर्म ही उनको दिखता है यज्ञ। <laughs> जब भी उठते हैं उनको यज्ञशाला ही दिखती है। <laughs> धन्य कि नहीं? जो साधक यदि हो, राम जी का कोई साधक हो तो उठते ही उनको क्या सुनाई देगा? राम ही सुनाई देगा। सुनाई देगा कि नहीं? सुनाई देगा ना। हाँ सब कुछ राम ही है। सारा नाम तो राम जाएगा, राम के ही है। सारा आरोप तो राम का ही है। तो जहाँ भी देखेगा किसको देखेगा वो? राम को देखेगा। हम्म? नहीं, ऐसा होता है ना। <laughs> इसी प्रकार हम्म। ठीक इसी प्रकार इतने जो है वो प्रीति है कर्म में, कर्मकांडियों की, ये सर्वत्र उनको क्या जगह दे, सुने देता है? यज्ञशाला ही सुने देता है और कुछ नहीं। यज्ञशाला सु घुष्यन्ते, घुस जाता मतलब सुनाई देता है। हो गया? <laughs> क्योंकि कर्म में लग जाते हैं ना, उठते ही कर्म में लग जाते हैं। हम्म।
दुबे जी आवाज बंद करो दुबे जी।
<laughs> ठीक है, भाष्य टीका चलेगी। हम्म। थोड़ा सा धैर्य रखिए, ये विषय ऐसा है ना, क्योंकि निश्चय किया जा रहा है ज्ञान से ही मुक्ति है, ये निश्चय किया जा रहा है।
जी।
ज्ञान के साथ कर्म का समुच्चय नहीं बनता है। किस ज्ञान के साथ? असंग आत्मा का जो ज्ञान है, पढ़ में कि नहीं, अकर्ता अभोक्ता जो आत्मा है उसका यदि ज्ञान हो जाए तो ज्ञान के साथ कर्म का संबंध होगा?
जी। नहीं।
कर्म नहीं हो सकता है। हम्म, कर्म नहीं हो सकता, ठीक है ना। हम्म, <clears throat> चलो, विधा पूर्वोक्ता वाच, इस प्रकार से जो पूर्व पक्षी को जो वाच, वाच मतलब वाणी है कि नहीं, प्रथमा बहुवचन वाच, वाक वाचौ वाच है कि नहीं। पूर्व में पूर्व पक्षी के द्वारा जो कही गई जो वाणी है, है कि नहीं, उसमें क्या सुनाई देता है हमेशा? यज्ञशाला से घुष्यन्ते। है देखो, ये यज्ञशाला, यज्ञशाला, हम्म, जहाँ पर यज्ञ करते हो, है कि नहीं।
जी।
हाँ, उनके उनकी वाणी मतलब वाणी वाच घुष्यन्ते किधर? यज्ञशाला से। यज्ञशाला में ही उनके सब वाणी सुनाई देती है हमेशा। ठीक है? हम्म कर्म करेंगे ना लोग। अच्छा। और हृष्टधियाम वाचा बोल दिया, उनकी वाणी कैसी होती है? बोलते हैं कि देखो, वक्तृ द्वारा वाचाम दूषणम संभवायति। वक्ता में यदि दोष हो तो वाणी में दोष होगा, नहीं होगा?
जी।
वक्ता में दोष हो तो किसमें दोष होगा?
वाणी।
वाणी में दोष हो जाएगा। हम्म? वक्ता शुद्ध है तो वाणी भी शुद्ध होगी।
जी।
हम्म? नहीं, वक्ता तो बुद्धि को लेकर है। जैसे बुद्धि रूपी जैसे सारथी शुद्ध है है कि नहीं? तो रथी भी क्या होगा? शुद्ध होगा। नहीं, बुद्धि रूपी सारथी यदि क्या है कहले मंद है, कुशल नहीं है, विचारशील नहीं है तो वक्तृ द्वारा अकुशल वक्ता यदि हो जाए, ये हाँ ठीक है, अकुशल वक्ता यदि हो जाए तो उनकी जो वाणी क्या हो जाएगी? हम्म? दूषण नहीं, दूषित हो जाएगी। वाचाम दूषणम संभवा संभावयति इति हृष्ट धिया हो गया कि नहीं हो गया? हम्म? अच्छा और सुनो देखो, ये कर्म कांड का स्वप्रज्ञा ध्मात चेतसाम श्लोक में कहा, ये क्यों कहा? है देखो ना, ये ज्ञान निष्ठा को प्राप्त करना इतना आसान नहीं है। सबसे बड़ा कठिन क्या है? ज्ञान निष्ठा।
जी।
सब कुछ करते समय ही ज्ञान में ही जिसकी नितराम स्थिति हो, कौन सा ज्ञान? अहम अस्मि परब्रह्मा। ये है ज्ञान निष्ठा। नितराम स्थिति को बोलते हैं निष्ठा। नहीं? हम्म, कैसे ज्ञान होगा? वित्त पुत्र कलत्रादि परित्याग पुरस्सरम ज्ञान निष्ठा लक्षणम। वित्त है, पुत्र है और कलत्र हो गए। कितने ऐसा हो गई? तीन हो गई। वित्त षणा कह दिया और आगे क्या कह दिया? पुत्र षणा हो गया पुत्र शब्द से, और कलत्र कहने से कौन? लोकेषणा हो गई, संबंधी सब हो गए। नहीं? हम्म, इसका परित्याग करना पड़ता है ना। परित्याग मतलब ऐषणा का त्याग। ऐषणा का त्याग से ही वित्त आदि का त्याग हो गया। तेना तकते न भुंजिता माँ गृध कस्य स्विद्धनम, ईशावास्य में कहा गया। इसका त्याग के बिना ज्ञान में निष्ठा तो नहीं हो सकती। क्यों भाई?
जी।
ऐषणा भी हो और ज्ञान में भी निष्ठा हो जाए, हो जाएगा।
नहीं।
हाँ, भगवान भाष्यकार बहुत जगह पर कहते हैं, हम्म? ऐषणात्रय का त्याग के बिना ज्ञान तो हो सकता है, पुरुष ज्ञान,
जी। जी।
ज्ञान तो हो सकता है, ज्ञान में निष्ठा नहीं हो सकती, मतलब अपरोक्ष ज्ञान नहीं हो सकता है।
जी।
ऐषणात्रय का वस्तु का त्याग नहीं कह रहे यहाँ पर, ऐषणात्रय का त्याग में तात्पर्य इसका। नहीं तो वित्त आदि को छोड़ दिया तो ज्ञान में निष्ठा हो जाती, ऐसा नहीं यहाँ पर। ऐषणात्रय का त्याग है। ये त्याग पुरसरम ज्ञान निष्ठा लक्षण है ना, ज्ञान निष्ठा रूपी जो प्रयास है, हम्म, ये बहुल आयास, थोड़ा बहुत प्रयास करने से नहीं होता है, बहुत प्रयास करना पड़ता है, नहीं?
जी।
हम्म, इसके बिना मुक्ति होगी क्या? हम्म, हाँ, लोग बहुत शंका करते हैं, देखो ज्ञान से मुक्ति होती है कि ज्ञान निष्ठा से मुक्ति होती है। हाँ, एक बार वहाँ पर पूछे, ये संन्यास आश्रम ना पीछे, वहाँ पर एक महापुरुष शंका उठाए, ज्ञान से मुक्ति होती है ज्ञान निष्ठा से मुक्ति होती है, किससे मुक्ति होती है?
जी। ज्ञान निष्ठा।
<laughs> लेकिन ज्ञानादेव तो केवलम कह दिया। अरे निष्ठा मतलब क्या चीज़ है?
ज्ञान।
संशय विपर्य रहित होना, यही निष्ठा। और क्या होना मतलब अपरोक्ष ज्ञान, दृढ़ अपरोक्ष ज्ञान बोलते हैं इसलिए, हाँ ना।
जी। जी।
चलो टीका है, इसके बिना बहुल प्रयास जो ज्ञान निष्ठा है, इसके बिना अंतरण कर्मभ्य एव सर्गा अपवर्गा अस्माकं सुखेन एव सिद्धते सिद्धतः इति हिष्टाधीर। इनके बुद्धि क्या होगी? प्रसन्न होगी ना। क्या प्रसन्न होगे भाई? बहुत प्रयास क्यों करना है? और केचन मधुबिंदेत किमर्थम पर्वतम व्रजेत। नहीं, घर के कोने में यदि शहद मिल जाए तो जंगल तक जाओगे?
हम्म।
नहीं जाओगे। ठीक इस बार से अल्प प्रयास से यदि मुक्ति हो जाए तो अधिक प्रयास क्यों करना है? ज्ञान निष्ठा रूपी। हम्म, ये बोलते हैं। देखो इसलिए क्या बोलते हैं? सर्ग अपवर्ग अस्माकम, स्वर्ग भी मिलेगा और क्या है, मुक्ति भी हो जाएगी। हम्म, मुक्ति भी हो जाएगी, ऐसा मानते नहीं वो लोग। इसलिए सुख अस्माकम सुखे न व सिद्धतः, ये सुख से ही, सुख मतलब अल्प प्रयास, अल्प प्रयास से ही क्या प्राप्त हो जाएंगे? क्या प्राप्त हो गया बताओ? स्वर्ग भी होगा और मोक्ष भी हो जाएगा, अपवर्ग मतलब मोक्ष हो जाएगा, ऐसा मानते हैं वो लोग।
जी।
ठीक है ना? हम्म, मतलब सकाम कर्म करोगे तो स्वर्ग होगा, काम्य कर्म करेंगे तो क्या होगा? स्वर्ग प्राप्त होगा, नहीं? और नित्य निमित्त कर्म करोगे, काम्य कर्म नहीं करोगे तो मोक्ष हो जाएगा।
नो। नो।
ये इनका कहना है, है कि नहीं? ये काम्य कर्म करना हम्म तो कठिन नहीं है। हाँ, नित्य निमित्त कर्म थोड़ा सा कठिन है, ज़्यादा तो कठिन नहीं है, लेकिन ज्ञान निष्ठा को प्राप्त करना तो बड़ा कठिन है।
<laughs> ऐसा है। इसलिए बोल दिया हमारे उनके लोगों की बुद्धि जो है ना, क्या हृष्ट है, हृष्ट प्रसन्न है उनकी बुद्धि है ना। इसलिए कर्म कांडों की बुद्धि प्रसन्न होती कि ना हमेशा। हाँ, इसलिए कर्म में लगे रहते हैं और हंसते भी है। ये वेदांत विचार करने वालों को बड़ा हंसते देख करके, क्यों भाई?
जी।
<laughs> हम्म, ये लोग किसी को बोलो भिक्षा मांगो, अरे भिक्षा मांग लो तो लोग हंसते कि नहीं? हम्म, अरे भी बना बना जब मिल रहा है आश्रम में, बढ़िया बढ़िया मिल रहा है, है कि नहीं? बनाने वाला भी बढ़िया रखा है, हाँ, तो भिक्षा क्यों करनी है? लोग बोलते हैं कि नहीं बोलते हैं? हाँ, नहीं हंसते हैं भिक्षा करने वाले को।
जी।
इसी प्रकार वेदांत का जो विचार कर रहा है ऐसा तरह से रहित होकर के, उनको भी देखकर हंसते हैं लोग। इसलिए उनकी बुद्धि कैसी हो गई? हृष्ट हो गई, प्रसन्न हो गई कर्मकांडियों की, नहीं? हाँ, इसलिए तेषाम एतावता तद्वचसाम कथम अप्रामाणिकत्वम। हम्म, कोई कहेगा जब ऐसा मान करके जो प्रसन्न हो रहा है तो उनकी जो वाणी है तद्वतसा मतलब कर्मकांडी को जो वाणी है अप्रामाणिक क्यों हुई?
हम्म।
कर्मकांडी बोलेगा ना, उनकी वाणी को अप्रामाणिक क्यों कहते हो? हम्म, तब क्या उत्तर दिया? स्वप्रज्ञाधमात चेतसाम। हम्म, ये उत्तर दिया कि नहीं?
जी।
इसका अभिप्राय क्या देख लो। स्वकीया प्रज्ञा, ये कर्मकांडियों की जो प्रज्ञा है ना, ज्ञान, वो कैसे है? युक्ति उपदेश बहिष्कृता। हम्म, ये युक्ति पूर्वक उपदेश नहीं ना उसमें, क्या नहीं है?
जुक्ति
युक्ति पूर्वक उपदेश तो नहीं है, प्रामाण्य नहीं है उसमें, नहीं।
जी।
हम्म, ऐसा कहा। इसलिए कह दिया कि कर्म निमित्तत्वा संसारस्य, ये संसार कैसा है? कर्म के निमित्त से संसार है, नहीं? अच्छा, तत्परिहार तत्परिहार परिहार स्यात्। देखो उनकी युक्ति है ना, कर्म कांड की युक्ति क्या है? हम्म, ये श्रुतिपूर्व श्रुतिमूलक युक्ति नहीं है,
संसार जी।
इसको बोलते हैं कुतर्क। कुतर्क बोलते हैं ना। <laughs> ये कुतर्क यदि हो तो प्रमाणगत संशय भी नहीं, इसके भी निवृत्ति नहीं होती है। दुराग्रह भी करते हैं वो लोग, नहीं करते? इसलिए कुतर्क है, दुराग्रह है, ये बोलते हैं पर कर्म निमित्तत्वा संसारस्य, संसार संसार का निमित्त कौन हो गया? कर्म। और तत्परिहारण कौन सा कर्म लेंगे? हम्म, काम्य कर्म। काम्य कर्म से संसार होता है। और कर्म, काम्य कर्म का परित्याग कर दिया तो संसार का परित्याग हो गया।
ऐसे मानते ना वो लोग ना।
जी।
हम्म, नहीं मिली आपको ठीक है।
जी।
हम्म, इति है ना कि केवल उत्प्रेक्षा लक्षण, इसलिए उनकी जो प्रज्ञा है ना केवल मानी गई है बस, मान लिया बस, यही सिद्धांत है कि नहीं। क्या विचार है, ज्ञान में तात्पर्य है, कर्म में तात्पर्य है, अर्थवाद कौन है, ये सब विचार नहीं करते ना। शास्त्र कृपा उनके ऊपर नहीं होती ना। मनमानी करने वालों के ऊपर शास्त्र कृपा नहीं होती है।
जी।
दुराग्रह करने वाले के ऊपर शास्त्र कृपा नहीं होती है। शास्त्र कृपा मतलब क्या है? शास्त्र का परम तात्पर्य किसमें है, हैं?
जी।
उसका तात्पर्य ठीक ठीक समझ लिया तो आपके ऊपर शास्त्र कृपा हो गई, यही समझना चाहिए, ठीक है। ये बोला केवल उत्प्रेक्षा, केवल उत्प्रेक्षा मतलब क्या चाहिए? भावना, मान लेना और क्या है, बिना विचार से मान लेना, बिना विचार से मान लिया कि कर्म नहीं करेंगे तो संसार का परित्याग, संसार का परिहार हो जाएगा।
हम्म।
संसार का निमित्त कर्म है और कर्म का त्याग हो गया तो संसार का त्याग हो गया,
जी।
नहीं? हम्म, ऐसा बोलते हैं। <laughs> ठीक है नारायण, चलो। <clears throat> तया ऐसी प्रज्ञा के द्वारा आधमातम उपबृंहितम चेतो येषां ते तथोक्ताः, इसलिए उनका जो चेत, चेत मतलब बुद्धि, अंतकरण, हाँ, ऐसी प्रज्ञा से, कैसी प्रज्ञा से बताओ? हम्म, अयुक्तिपूर्वक, अयुक्तिपूर्वक केवल उत्प्रेक्षा है। हम्म, उत्प्रेक्षा मतलब उद्भाव, भावना, मान लिया कि कर्म से संसार का, ये कर्म का त्याग से संसार का त्याग हो जाएगा, ऐसी प्रज्ञा के द्वारा उनका जो चेत है वो कैसा होगा? आधमात है कि नहीं, मतलब प्रज्वलित हुई है, उपबृंहित है। किसका चेत? कर्मकांड का चेत, ठीक है नारायण। हम्म, इति तथोक्ताः। तत्प्रज्ञायाः यथार्थतायाः अभावे, ये देखो कर्मकांडीय को जो प्रज्ञा है ना उसमें यथार्थता नहीं है। हम्म, इसलिए यथार्थायाः अभावे, वो यथार्थ न होने के कारण, ठीक है ना, श्रुति स्मृति लिंगानि सन्ति इति सूचयति।
जी।
अरे भाई आपकी प्रज्ञा है यथार्थ और कर्मकांड की प्रज्ञा यथार्थ नहीं है, ये कैसे कहोगे? हैं? बोलते हैं प्रमाण है ना, श्रुति भी है, स्मृति भी है, और क्या है, लिंग, लिंग, लिंग प्रमाण भी है, हम्म, ज्ञापक शब्द भी है, ठीक है नारायण। इति सूचयति, इसलिए सूचित करते हैं। देखो इति धूमानद्धा इति बोल दिया। धूमेन अनद्धा आवद्धा नह बंधन है नह बंधन है ये नह बंधना धातु होता है। ये धूम के द्वारा उनकी प्रज्ञा क्या हो गई? ढक गई। उनकी जो विवेक रूपी जो प्रज्ञा है ना, अग्नि, ढकी है ढकी। जैसे अग्नि ढक जाती है धुएँ से।
जी।
क्यों भाई? और उनकी जो बुद्धि है ना, वो ढक गई है। किससे ढक गई है? धुआँ से। धुआँ मतलब अविवेक, अविचार। <laughs> ये लोग लिख दिया। सम्यक ग्रहण प्रतिबद्धाधीर, इसलिए सम्यक अर्थ को ग्रहण करने में उनकी बुद्धि कैसी है? प्रतिबद्ध है, प्रतिबंधक से युक्त है। प्रतिबंधक क्या हुआ? बोलिए भगवान, प्रतिबंधक क्या हुआ यहाँ पर? कुतर्क, दुराग्रह, ये होता है प्रतिबंध। बहुत लोग नहीं बोलते हैं स्वामी जी आप जैसा ही बोले लेकिन हम तो ही मानेंगे, हम तो कर्मों से ही मुक्ति मानेंगे। बोलते कि नहीं? उपास लोग वही कहेंगे, आप कितना भी निर्विशेष ब्रह्म का निरूपण करो, हम्म, उपासना से ही मुक्ति होगी, उपासना के बिना मुक्ति नहीं होगी।
हम्म।
कहते कि नहीं कहते? नहीं तो इसको क्या बोलते हैं? हाँ, दुराग्रह है, इसका नाम होता है दुराग्रह। ठीक। <clears throat> चलो, बहुत लोग ना कहाँ निर्विशेष ब्रह्म को मानते हैं? निर्विशेष ब्रह्म को तो मानते नहीं हैं बहुत लोग। एवं इसी प्रकार से ज्ञान से ही मुक्ति है तो इसको मानने वाले सब नहीं होते हैं।
जी।
हम्म एवं ही श्रोतानि स्मार्तानि लिंगानि च दृश्यन्ते। श्रुति भी है और स्मृति भी है और क्या है, लिंग प्रमाण भी है। ये देखे जाते हैं, बहुत सारे देखे जाते हैं। देखो, अग्निमुग्धो हेव धूमातंतः, धूमातांतः आ है कि अ है? हम्म बोलो, धूमातांत है कि धूमातांता है?
धुआँ तानता है।
धूमातांत होना चाहिए, अ होना चाहिए। हम्म अग्नि मुग्ध है ना, अग्नि है कर्म, कर्म से जो व्यक्ति मुक्त हो गया, मतलब कर्म से मुक्ति होगी, वो व्यक्ति क्या होगा? अग्नि मुग्ध। नहीं <laughs> और क्या, हाँ, और क्या कह दिया? धूमतांत, वो धूम में ही उनका अंत होता है। और क्या होता है? धूम में ही उसका अंत होता है। उनका सिद्धांत किसमें निर्णीत है? धूम, धूम से ही निर्णय, धूम मार्ग से जाएंगे और क्या है।
ठीक है? हम्म, स्वम लोकम न प्रतिजानाति। हम्म, अपना जो स्वरूप है उसको प्राप्त करेंगे ज्ञान के बिना। स्वम लोकम अपने स्वरूप को परम प्राप्त में जो लोक है उसको जानते हैं क्या? न प्रतिजानाति, जानते नहीं अपने स्वरूप को, है ना? हम्म, और क्या है? प्लवा ही एते अदृढ़ा अयज्ञ रूपा, ये कहती है देखो उनके जो यज्ञ रूप जो कर्म है, हम्म, प्लव यज्ञ रूपी जो प्लव, प्लव मतलब नौका है, वो अदृढ़ है, अदृढ़ है। हम्म, अदृढ़ मतलब क्या? कर्म मार्ग में जा रहे हो और कर्म से ही मुक्ति होगी, ऐसा मान करके कर्म रूपी नौका से है ना आप बढ़ रहे हो मोक्ष मार्ग में, हैं, तो मोक्ष प्राप्त होगा क्या? पुनर्जन्म होगा कि नहीं होगा? पुनर्जन्म अवश्य होगा। क्षीण पुण्य मर्तलोकम विसंति, शास्त्र कह दिया। हम्म, इसलिए प्रवाही एते अदृढ़ा यज्ञ रूपा, यज्ञ रूपी जो नौका है वो दृढ़ नहीं होते, मतलब मोक्ष के साधन नहीं हो सकते। नाथम आगे नाथम विदथ, उस परब्रह्म को यदि नहीं जानता है कोई तो क्या होगा? पुनर्जन्म को फिर पाप करेगा, ये श्रुति बोलती है। और कठोपनिषद में कहा गया अविद्यायाम अंतरे वर्तमाना स्वयं धीरा पंडितम मन्यमाना। <laughs> है कि नहीं? अविद्या में पड़े हैं, आप बोलते हैं कि यह मुक्त हो जाएंगे। हम्म, दृष्टांत दे दिया ना, नियमान यथा अंधा नियमान न कहा है ना, अंधे न नियमान यथा अंधा, जैसे अंधे के पीछे अंधा जा रहा है,
जी।
हम्म, अंधे के पीछे अंधा जा रहा है, है कि नहीं? आ घोर अंधकार में पड़ेगा वो,
जी।
पड़ेगा, मतलब क्या तात्पर्य होगा, है कि नहीं? जो आचार्य कर्म से ही मोक्ष होता है, है कि नहीं, ऐसे मार्ग का है ना उपदेश करने वाले से प्रेरित होकर के जो कर्म में ही प्रवृत्त हो रहा है, है तो क्या होगा? आचार्य भी मुक्त नहीं होगा, उनके भक्त भी मुक्त नहीं होंगे, है ना? कर्म से ही मोक्ष जो कहते हैं बस, है ना? पकड़ में नहीं? यदि भी कहा गया स्तुति है ना, देखो जैसे कह दिया कि जो है, हाँ, क्या कह दिया अभी, हम्म, कर्मणा बद्धते जंतुर कह दिया, कर्म की निंदा हो गई।
जी।
है कि नहीं? और ज्ञानादेवोद कैवल्यम किसकी स्तुति हो गई?
ज्ञान।
ज्ञान की स्तुति हो गई। हो गई ना? और कहीं की कर्म की स्तुति होती है, कहीं ज्ञान की स्तुति होती है। पकड़ में कि नहीं? ठीक है? तो जहाँ पर कह दिया है कि कर्म से ही मुक्ति होती है, वहाँ पर स्तुति होती है, अर्थवाद है वो। है कि नहीं? वो तो ठीक है, लेकिन उसको यथार्थ मान लिया, अर्थवाद नहीं मान लिया। जैसे मान लीजिए अपाम सोमम अमृता होम, तो स्तुति में तात्पर्य इसका कि कर्म करने से अमृतत्व की प्राप्ति हो जाएगी, नहीं होती अमृतत्व होती, ठीक है ना? हाँ, कर्म का उपदेश करता है, लेकिन कर्म ही मोक्ष का साधन है जो उपदेश करता है वो तो अप्रामाणिक है। पकड़ में कि नहीं? ऐसा समझ लो। <clears throat> अच्छा, नातम विदाथ अविद्या मंत्रे वर्तमान। और भगवान कहते हैं गीता में, यामिमां पुष्पितां वाचं प्रवदन्त्य विपश्चितः वेदवाद रता पार्थ नान्यत् अस्तीति वादिना। यही बात कह रहे हैं देखो। हम्म <laughs> यामिमां पुष्पितां वाचम, बड़े बड़े सुंदर जो है पुष्प से युक्त वाणी बोलेंगे, मतलब क्या? अर्थवाद से युक्त वाणी बोलेंगे। यही तो बता दिया ना, अपाम सोमम, सोमरस पान करो तो मुक्त हो जाओगे। हम्म सोमरस पान करो तो मुक्त हो जाओगे, है ना? प्रवदंती अविपश्चित, ये विपश्चित नहीं है, विपश्चित बोलते हैं विद्वान को, और अविपश्चित अविद्वान को बोलते हैं। क्या कहते हैं? अविद्वान को बोलते हैं अविपश्चित। ठीक। हम्म, प्रवदंती अविपश्चित वेदवादरतः, वेद का वाद, वाद मतलब अर्थवाद, वेद में जो अर्थवाद कहे गए उसमें ही रमण करते हैं वो, मतलब विचार नहीं करते हैं। तो इसका तात्पर्य स्तुति में है, ऐसा विचार नहीं करने वाले हैं। हे पार्थ, उसमें तुम न फंसो। <laughs> तो न अन्यत अस्तित्व वादिना, वो पूर्व पक्षी लोग क्या बोलते कर्मकांडी लोग, इससे अतिरिक्त कोई साधन नहीं है, बस कर्म ही मोक्ष का साधन है। नहीं, और समुच्चयवादी क्या बोलेंगे? ज्ञान समुचित कर्म ही मोक्ष का साधन है, है कि नहीं? ये गीता में कहते हैं इत्येवं आदि नहीं। हम्म, क्या हुआ?
जी।
हम्म, तस्मात् तदीयम ज्ञानम, इसलिए पूर्व कर्मकांडियों का जो ज्ञान है प्रज्ञा अयथार्थम, हम्म, वो यथार्थ नहीं है। ठीक नारायण?
जी।
अतः तद्वाच संभावित दोषा एव, इसलिए उनकी वाणी में दोष संभावित है।
हो गया ना? मतलब अप्रामाणिक है वो। इति भाव, ये बाईस नंबर श्लोक का भावार्थ है। ओम पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते। ओम शांति शांति शांति। शंकरं शंकराचार्यं केशवं बादरायण।